हलो दोस्तों स्वागत है आपका न्युक्लेस अकेंडमी के इस ऑनलाइन चैनल पर जहां पर मैं हूँ अंकीत और मैं आपको पढ़ाऊंगा मैट्स तो चलिए बिना किसी देरी के आज एक हम बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक पर डिस्केशन करने वाले हैं जिसका नाम है ट्रिग्नोमेट्री और यह बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है अगर आप देखें अपनी ऑल एजुकेशन के परपस से में अगर मैथमेटिक्स आपको हर जेगे यूस में आएगा है ना तो चलिए हम बिना किसी देरी के इसको स्टार्ट करते हैं दिखें यह जो ट्रिग्नोमेट्री वर्ड है अगर इसको हम धंग से पड़े हैं तो इसमें मैं दो पार्ट्स को इसको अलग-अलग कर लेता हूँ इसका पहला पार्ट जो इसको लिखते ता हूँ मैं ट्राइ और दूसरे को लिखते ता हूँ गोनमेट्री ट्राइ मेंस क्या होता है जैसा कि आप जानते हैं कि ट्राइ सीरीज चलती रेती है तीन है तो जो ट्राइ होता है उसका मतलब होता है तो यह तीन का मतलब क्या है तो जो ट्रिग्नोमे sine और cos का means भगवान और राक्चस का और हमको पता है वो दो तो है ही और उसके बाद एक चीज़ हो रहे कि ऑर जो साइन और कॉस की हम बात कर रहे हैं, भगवान और राक्षस, ना, दोनों का कॉंबो है, और इंसानों की जो हादर होती हो, हमेशा टांग अड़ाने की होती, इसलिए इसका नाम हमने के रखा है, तेन यहाँ पर रखा है, अब हम बात करते हैं, जो साइन है, साइन का ज यो में रेड में लिखा है इसका मीनिग जो को से स्टार्ट होते हैं अ मतलब क्या होते है अपोसेय नियुजर है अब देखिए जो भगवान था जैसे साइन था साइन का क्या हो गया अपोसेट अपोजिट क्यों हो गया क्योंकि साइन जो था वहां पर बहुत अच्छा था ग्रीन ही नेचर था और जहां पर कॉसेक की बात करी हमने तो वह क्या हो गया इसी तरह से जो कॉस था उससे देखिए सेक बन गया सेक भी क्या है अपोजिट है क्यों अपोजिट है क्योंकि अगर तो उसमें भी क्या आ रहा है? ती आ रहा है बिल्कुल बहुत एच्छे समय नहीं है इसको 10 का cot क्योंकि इसमें टी आ रहा है उसमें भी टी आ रहा है cos आगे से पढ़ो cos पीछे से पढ़ो sock sock दिखता है तो sock का o हटाके e लिख दो तो क्या बन जाएगा cos का sick इसी तरह से हमने इसके basic कुछ formula बनाए है क्योंकि यह recipe protocol है आपस में sin का ulta cos 1 cos का ulta sick और 10 का ulta cot तो इसी तरह से हमने कुछ formula बनाई है देखिए है formula cos 1, cos 1 का क्या हो जाएगा ulta? जल्दी बताए, sin, तो 1 upon sin, sin का ulta क्या हो जाएगा cos 1 upon cos इसी तरह से हम cos को के लेखिए 1 upon sin, sin को के लेखिए 1 upon cos इसी तरह से हम 10 की बात करें, 10 को हम लेखिए 1 upon cot और cot को के लेखिए 1 upon 10 तो बहुत easy है इस formula को समझना है है अब हम बात करते हैं जो basically हम 10 थे के trigonometry पढ़ने वाले हैं उस वो सारे के सारे जो formula है वो सिर्फ एक triangle को उपर लगी है जिसका नाम है right triangle है है अब हम बात करते है right triangle की ठीक है अब आपको जैसा कि पता है कि जो triangle होता है उसमें sides कितनी होती है three sides होती है है तो हमने basically कोई भी three sides बढ़ा दी अब यहाँ पर एक नाम लिखा में right right का meaning क्या होता है right means 90 degree आपको जैसे teacher जैसे 90 degree का right देता है ना उसी तरह से यहाँ पर क्या देता है 90 degree का right देता है means यहाँ पर दो कोई भी side होँगी उन दोनो side के बीच में कोई भी two side के बीच में 90 degree का angle आता है तो उसको बोलते हैं right triangle है ना अब इसमें जो सबसे longest side होती है मतलब 90 degree के जो opposite के side होती है उसको क्या बोलते हैं हम उसको हम बोलते हैं hypotenious है ना और जो बागी के 2 sides होती है उसको हम perpendicular बोलेंगे एक को और एक को बोलेंगे base जरुरी नहीं है कि base हम कि हम नीचे वालो को य बोलें ऐसा भी हो सकता है कि बेस उबर वाले को भी बोल सकते हैं इसे इससे इंगल मनदें यहां पर हमने ट्राइंगल बनाया है जिसका नाम है AB, BC और AC है है इसको अगर आप धंग से देख रहे हैं तो इसमें A और C जो है वो कौन से एंगल बनाया है हमने एक्यूट एंगल है और जो 90 डिगरी का एंगल है वो कहाँ पर बनाया है हमने B के उपर बनाया है मतलब जो B है वो कौन साट एंगल है वो राइट एंगल है अब आपको यह ध्यान रखना है कि जो भी राइट ट्राइंगल होता है उसमें हमेशा एक थियोरम लगती है उसका नाम क्या होता है पाइथागोरस थियोरम बेसिकली होती क्या है वो होती है H square is equal to P square plus B square means H means hypotenuse का square is equal to B means base का square plus P means perpendicular का square ना तो है बेसिक से पाइथागोरस थियोरम होती है और आप इसको किसी भी तरह से याद कर सकते हैं यहां पर अगर हम चाहें तो इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि हरा भरा पेड हरा मिन्स हर से hypotenuse बर्स से आपका भरा जो बने बोला है बर्स से बेस औ कर सकते हैं है चलिए तो यह हमारा आत्राइंगल के बारे में हमने बेसिक हैं थोड़ा सा पढ़ लिया है यहां पर अब हम बात करते हैं आगे कि यह जो राइंगल है और जो हमने साइन कौस तयन जो पड़ा है उन दोनों का कॉंबिनेशन की तरह से बीठाना है तो चलिए, का हमने formula के बताया है पापा हैं मतलब perpendicular upon hypotenuse चीक है जो दूसरा वाला बनाया हमने cos का formula के बन जाएगा beta है है ना based upon hypotenuse और 10 जो है उसका formula के बन जाएगा P upon B papa upon beta जैसा कि मैंने आपको बताया था भी थोड़ी देर पहले वीडियो में कि sign और cos मतलब इंसान और राक्चस जब दोनों को मिलाते हैं जब क्या बनता है आपका इंसान बनता है और इंसान क्या है उसके आदत हुथी टांग अड़ाने की है ना टांग है लब 10 है और यह दोनों किस से मिलके बना पापा और करें तो तो यहां पे आप यह बन चुके हैं आपको समझ में आगा होंगे अच्छे से इसी के लिए क्या है कि बच्पन में हमको एक फॉर्मूला पढ़ाया था जिसका नाम था पाकिस्तान भूका प्यासा और हिंदुस्तान हरा भरा तो इसका एक फूरी सिंपल सा हमको फॉर्मूला याद करने के लिए टेकनिक बताई थी कि पी पी अपॉन एच एच बी मतला अगर अगर आउपर से पढ़ोगे तो पी अपॉन एच मिन्स क्या हो जाएगा साइन फिर बी अपॉन एच कॉस और फिर यहां पर 10 है ना एच के लिए पड़ोगे पान जाएगा यहां पर बहुत ही इसी सा फॉर्म ले है आपको इसमें टेंशन लेने की ज़रूत नहीं और इनके ओपर जो questions है वो भी मैं आपको next लेक्ट जो अपना next वीडियो आएगा उसके अंदर आपको बताऊंगा NCRT के basically questions कि उसन questions को आप किस तरह से solve कर सकते हैं ठीक है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे please like कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और तब तक के लिए good bye हाँ एक बात में आपको ज़रू बताना चाहूंगा कि जो हम न्यूक्लेस अगेडमी कोर्स चला रहे हैं यह online कोर्स है और यह बिल्कुल free of cost है इसमें आप जब चाहें इसे join कर सकते हैं आपको join करने के लिए यहाँ पे number में न सकते हैं कि आपको जो भी problem हो आप मुझे महाँ पर बता दीजिए या फिर आपको अगर हमारी online classes join करना हो तो आप महाँ पर बता दीजिए तो मैं जरूर उसको देखूंगा और जरूर आपको बताऊंगा कि आपके इस तरह से हमारी online classes को join कर सकते हैं और हाँ 9th और 10th के हम all subject के courses provide कराएंगे आपको और साथी साथ जो 11th और 12th है उसमें basically physics, maths, chemistry और बायो यह 4 main subjects हैं हर exam के लिए वो हम आपको यहाँ पर उसकी तैयारी करवाएंगे तो thank you so much अभी के लिए फिर मिलते हैं next video में